इंदौर के तुकोगंज थाना शेत रिस्थक बीर टीस रोड पर दो दिन पूर्वा एक्टिवा सवार यूफ्ती की अन्य गाड़ी च्वालक की लापर वाही से गाड़ी को टर्न लेते समय टकर लगने के दोरान अस्पिताल में उप्चार की समय मौत हो गई थी जिसके बाद पुलिस ने घटना एस्थल के कैमरे को फुटेज खंगाले जिसमें अन्य गाड़ी च्वालक की लापर वाही दिखाई दी जिसके बाद पुलिस ने टकर मारने वाले चालक के खिलाफ गाड़ी नमबर के आधार पर मुकदमा दर्ज कर जाँच शुरू थी हमें समय समय पर ट्राफिक पुलिस बहतर गाड़ी चलाने के लिए जागरू करती है लेकिन हमारी लापर वाही किसी के मौत का कारण भी बन जाती है ऐसी ही घटना सामनी आई जहां अपने घर से ऑफस जाती समय एक्टिवा चालक को ओवर टेक करती समय तनिश्क सलूजा उस समय हाथ से का शिकार हो गई जब आगे चलर एक्टिवा चालक ने बिना इंडिकेटर दिये गाड़ी को टर्न किया जिससे की पीछे से आ रहे तनिश्क सलूजा नामक युक्ति की गाड़ी स्लिप होई हो तनिश्क डिवाइडर से जटक रहे जिसको मौके पर मौजूद लोगों ने पास के अस्पताल में रिजवा कर भरती किया था लेकिन हालत इतनी खराब थी कि उसकी मौत हो गई पुलिस ने आज लापरवाही से गाड़ी चुला रहे चौलक के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है एक बाली का है तनिश्क सलूजा यह अपने घर से निकल कर ऑफिस के लिए जा रही थी जिसका पलासिया चौराइज से थोड़ा सा पहले इसमें बाली का कि असामी रखते हो गई उसमें वहां चालक MP09 LL 4380 के खिलाफ प्रकंदर्ज किया गए यह यह अपनी साइड में लेकर जा रही थी और जो साइड में गणई सला थी उन्होंने गाडी अचानक चलते चलते राइच साइड में दबा दी यिससे यह भाएड जिसे पहली का ओँर रही थी ऑ और दो दूसरे वहां चालाग थे उनकी वर्ती थी उन्होंने वहां चलाते चलाते अपनी छोड़कर बिना इंडिकेटर दिये बिना इशारा दिये गाड़ी मोड़ी जिससे यह बालीक आउटेक कर रही थी वह इससे टकरा गए और उसकी बालीका की बता दिश्माइब किया अबने एंपी जिरो नाइन एलल के जो गाड़ी नम्बर बताया में लें तरालीस असी उसके चाला के लिए ख्लाब तरज़ किया है